Hi everyone, last video में हमने CSS box model सीखना स्टार्ट किया था। हमने डिस्कस किया था हाइट और विड्थ प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, कब हमें हाइट को पिक्सल्स में यूज़ करना चाहिए, कब हमें मतलब परसेंट में यूज़ करना चाहिए और हमें क्यों अवॉइड करना चाहिए पिक्सल्स में यूज़ करना। हम लोग पिक्सल्स में अगर हाइट और विड्थ सेट करते हैं तो ओवरफ्लो होता है, ठीक, स्क्रॉल बार आ जाता है, तो ऐसा हमें अवॉइड करना चाहिए। उसके जगह पे हमें मिन विड्थ मतलब मिन हाइट और मैक्स विड्थ यूज़ करना चाहिए। और हमने padding के बारे में ही थोड़ा सा डिस्कस किया था, बहुत डिटेल में नहीं है, बहुत हल्का सा डिस्कस किया था। इस वीडियो में हम लोग padding, margin और border के साथ साथ हम लोग outline के बारे में भी डिस्कस करेंगे और काफ़ी इन डेप्थ में डिस्कस करेंगे कि ये क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं। तो चलो हम लोग अपने लैपटॉप पे चलते हैं। तुम भी अपना लैपटॉप खोल लो। और मैंने अभी यहाँ पे अभी वही पुराना प्रोजेक्ट खोल लिया है जिस पे हम लोगों ने लास्ट वीडियो में हमने सीखा था ये हाइट और विड्थ के बारे में, ठीक। तो यहाँ पर वही प्रोजेक्ट खुला है। अगर मैं इसको ब्राउज़र में खोलूँगा तो कुछ ऐसा है, ठीक। तो अभी हमें समझना है कि padding और ये padding क्या होती है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे padding क्या होती है। तो padding हमने दिया था लास्ट वीडियो में, यहाँ पर आ, इसमें दिया था padding, किसके ऊपर दिया था, एक मिनट, ये क्या है, हाँ ये जो वन है, इसका थोड़ा सा स्ट्रक्चर हमने चेंज किया था। इसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। यहाँ से इस कंटेंट को हटाकर इस वन चाइल्ड को हटा के उसके सीधा वन के अंदर रख देते हैं और इसमें से ये हाइट और विड्थ हटा देते हैं अभी के लिए। हाइट और विड्थ सीधा पिक्सल्स में सेट कर देते हैं। ये भी हटा दो, ठीक, ये भी हटा दो, ये भी हटा दो और ये प्रॉपर्टी पड़ी रहने दो नीचे, ठीक, कोई दिक्कत नहीं करेगी। हाँ, तो ये इतना हो गया। अब इसकी हाइट और विड्थ पिक्सल पिक्सल्स में सेट कर देते हैं। तो विड्थ विड्थ ही सेट कर देते हैं, हाइट अपने आप एडजस्ट हो जाएगी। 400 पिक्सल्स ये मैंने पिक्सल्स में सेट कर दी है, और थोड़ा सा कम कर दो, 300 कर दो, तो ये इसकी इतनी हाइट हो गई है। इसको अगर इंस्पेक्ट करेंगे यहाँ पर लाके तो यहाँ पर देखोगे तीन तीन सौ पिक्सल हो गई है और फिर यहाँ पर उसकी हाइट जो है 110 हो गई है। तो अब हम लोग को इसके अराउंड थोड़ा सा स्पेस देना है, ठीक। अभी ब्रीथ करने के लिए बिल्कुल जगह नहीं है, तो वो हम लोग padding का यूज़ करके देते हैं, ठीक। तो अगर हम लोग यहाँ पर आके padding देंगे padding लास्ट वीडियो में 10 पिक्सल दिया था, अब इस बार थोड़ा सा ज़्यादा देते हैं, 25 पिक्सल दे देते हैं। तो 25 पिक्सल मैंने padding दे दिया है। यहाँ पर देखो ये 25 25 25 आ गया है सारे, मतलब चारों साइड्स में। तो यहाँ पर इसके अराउंड थोड़ा सा एक स्पेस क्रिएट हो जाता है, ठीक। तो जो हमारा एलिमेंट होता है उसकी हाइट और विड्थ यहाँ पर है इस इधर, ठीक। फिर padding जब दे देते हैं तो उसके अराउंड थोड़ा सा स्पेस हो जाता है। और अगर हम उस पर बैकग्राउंड कलर देंगे तो padding बैकग्राउंड कलर के अंदर ही है। देखो मैंने यहाँ पर दिया है बैकग्राउंड कलर जो भी एक्वामरीन, तो हमारा वो कलर उसके अंदर आ रहा है, मतलब जो स्पेस हुआ है वो हमारे बैकग्राउंड कलर के अंदर है, मतलब ये हमारा पूरा इतना एलिमेंट यहाँ तक है। तो यहाँ पर अगर हम लोग चाहें तो इधर इसको डबल क्लिक करके एडिट भी कर सकते हैं। इसको अगर मैं ज़ीरो कर दूंगा यहाँ पर और एंटर करूँगा तो ये देखो ऊपर का स्पेस ज़ीरो हो गया यहाँ पे, ठीक। नीचे का अगर यहाँ पे ज़ीरो कर दूंगा, ठीक, तो ये देखो यहाँ पे ज़ीरो हो गया, मतलब यहाँ पे ज़ीरो नहीं, यहाँ पे अंडरस्कोर दिखा रहा है, मतलब एम्प्टी स्पेस, इसका मतलब है यहाँ पे कुछ नहीं है। यहाँ पर अगर मैं पचास कर देता हूँ तो भी देखना बहुत ज़्यादा हो गया यहाँ ऊपर, ठीक। तो ये तुम खुद से एडिट कर सकते हो, ठीक। जब खुद से एडिट करते हो ना तो यहाँ पर देखो यहाँ पर अप्लाई होता है एलिमेंट स्टाइल सीधा। देखो अभी आ, मैं इसको अगर थोड़ा सा बड़ा करूँ कैसे होगा, इसको ऊपर करके दिखाता हूँ तुम्हें, ठीक। देखना अभी मैं इसको चेंज करूँगा, इसको मैं छोटा कर रहा हूँ डाउन एरो से, ठीक। देखो यहाँ पर मैं घटा रहा हूँ, इधर घट रहा है, ठीक। तो एलिमेंट स्टाइल में सीधा अप्लाई हो जाता है जब यहाँ पर तुम चेंज करते हो। तो इसको करके 25 कर दो, 25 कर दो, नहीं तो रिलोड करोगे सब अपने आप गायब हो जाएगा, ठीक। तो क्या होता है जब हम लोग यहाँ पर लिखते हैं तो इस एलिमेंट वाले पे चला जाता है और उसकी स्पेसिफिसिटी ज़्यादा होती है, इसीलिए वो अप्लाई हो जाता है। अभी हम लोग इस साइड का करते हैं, इस साइड का बढ़ा के हम लोग कर देते हैं इसको ढाई सौ, दो सौ पचास। अभी एंटर करेंगे तो देखो ये padding लेफ्ट यहाँ पे अप्लाई हो गई टू फिफ्टी, ठीक। और अगर इसको एक्सपैंड करोगे, हमने देखा था कि इसके अंदर चार प्रॉपर्टीज होती हैं, तो इसमें से padding लेफ्ट जो है क्रॉस आउट हो गई है, padding लेफ्ट को इसने ओवरराइट कर दिया है यहाँ पर एलिमेंट स्टाइल। तो ये टेम्परेरी है, जैसे हम लोग पेज को रिलोड करेंगे ये गायब हो जाएगा, ठीक। ये गायब हो गया हमारा, जैसे जो भी कोड के अंदर लिखा था वो परमानेंट है, तो ये हमेशा दिख रहा है यहाँ पर। तो ये होता है padding, ठीक। padding इसके अंदर ऐसे आता है, मतलब हमारा जो भी बैकग्राउंड कलर है वो वो padding के अंदर होता है, मतलब padding बैकग्राउंड कलर के अंदर होता है, सब कुछ उसके अंदर इंक्लोज्ड होता है। अब उसके बाद हम लोग चलो देखते हैं border, ठीक। border क्या होता है और तो यहाँ पर चलो border दे के देखते हैं, ठीक। तो border ये भी एक शॉर्टकट प्रॉपर्टी ही है, ठीक। तो border चलो टेन पिक्सल, टेन पिक्सल, अब देखो टेन पिक्सल मैंने दे दिया है, यहाँ पर कुछ नहीं दिख रहा है, ठीक। तो मुझे border का वो बताना पड़ेगा, स्टाइल होता है। और कंट्रोल स्पेस दबाओगे तो यहाँ पर ये आ, वो स्टाइल दिखा रहा है कि नहीं, सारा कलर दिखा रहा है यहाँ पर, ठीक। ये उसका स्टाइल नहीं दिखा रहा, ये थिन थिक सॉलिड, ये देखो सॉलिड ये दिखा रहा है, मतलब आ, ये सॉलिड हम हम लोग को देना है यहाँ पर, border टेन पिक्सल सॉलिड, ठीक। तो यहाँ पर देखो ये टेन पिक्सल सॉलिड हमारा हो गया है। और बाय डिफॉल्ट इसका कलर जो होता है ब्लैक होता है, ब्लैक नहीं, हमारा जो फॉन्ट का कलर होता है वो होता है। अगर मैं फॉन्ट का कलर अगर कलर अगर मैं चेंज करके कुछ और दे दूं, जैसे कि डार्क ब्लू कर देता हूं कलर, तो देखो जो हमारे टेक्स्ट का कलर था वही border का कलर हो गया। तो जो border का बाय डिफॉल्ट कलर होता है वो हमारे टेक्स्ट का कलर होता है, ठीक। लेकिन हम लोग अगर चाहें तो उसको ओवरराइट कर सकते हैं। यहाँ पर एक और प्रॉपर्टी देके, जैसे मुझे अगर मान लो रेड चाहिए, border ten pixel solid red, ठीक। तो ये देखो रेड हो गया। अब रेड इससे थोड़ा सा मिल रहा है तो रेड ना देके कुछ और दे देते हैं, चलो दे दो टील, ठीक, टील दे दिया, ठीक। तो ये अब ओवरराइट हो गया। अब टेक्स्ट का कलर नहीं है, टेक्स्ट का कलर है ब्लू, और ये हमने खुद से अपना अपने border का कलर दे दिया। यहाँ पर इसको एक्सपैंड करोगे ना तो देखो इसके अंदर बहुत सारी प्रॉपर्टीज हैं, border विड्थ है, border स्टाइल है, border कलर है। तो ये सब कुछ ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग हमेशा शॉर्टकट ही यूज़ करते हैं, ठीक। और धीरे धीरे जब हम लोग यूज़ करेंगे तो अपने आप धीरे धीरे प्रॉपर्टीज याद हो जाएंगी, उतना याद करने की कुछ ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं इसके अंदर, ठीक। आ, बस हमें केवल यही देखना है। एक्चुअल में तुम समझोगे ना तो आ, बहुत ज़्यादा है नहीं। देखो border टॉप कलर, यानी कि ये टॉप लेफ्ट बॉटम राइट सबके लिए एक एक प्रॉपर्टी। देखो तो टॉप का कलर, टॉप का स्टाइल। अब स्टाइल देखो ये सॉलिड है, ठीक, यहाँ पर एडिट नहीं हो सकता है। सॉलिड को अगर चेंज करके हम लोग और भी चीज़ें कर सकते हैं। यहाँ पर सॉलिड के साथ साथ डैश्ड होता है, अगर मैं ये कर दूं डैश्ड, ठीक, तो ये देखो ऐसे डैश डैश करके आ जाएगा। और फिर ये एक होता है डॉटेड, ठीक, देखो डॉटेड, ये डॉट डॉट करके आ गया, ठीक। तो तुम्हें इसमें से कोई भी वैल्यू याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। तो अगर तुम्हें तुम भूल जाते हो कि क्या क्या प्रॉपर्टीज, कैसे डैश्ड border लगाना है, कैसे मतलब वैसा करना है, डॉटेड border लगाना है, तो how to make dotted border in CSS ये करोगे, डब्ल्यू थ्री स्कूल्स का रिजल्ट आ गया। यहाँ पर तुम यहाँ पर जाके देख सकते हो border स्टाइल डैश डॉटेड, ठीक, तो वो प्रॉपर्टी तुम्हें दे देनी है, बस अपने आप अप्लाई हो जाएगा, ठीक। तो ये border टेन पिक्सल डॉटेड, अब नॉर्मली जो होता है ना डॉटेड नहीं यूज़ करते हैं, हमेशा सॉलिड ही यूज़ किया जाता है मैक्सिमम केसेस में। कभी कभी हो सकता है तुम्हें ज़रूरत पड़ जाए, वैसे मुझे आज तक ज़रूरत नहीं पड़ी, डैश्ड की कभी कभी ज़रूरत पड़ती है, ठीक। तो border ten pixel solid teal ये कर दिया मैंने। हाँ, तो इसके अंदर मैं ये बोल रहा था कि ये आ, बस केवल रिपीट हो रही है बार बार, बार प्रॉपर्टी। देखो टॉप के लिए तीन प्रॉपर्टीज हैं, ठीक। फिर देखो border top colour, border top style, border top width, फिर उसके बाद border right colour, border right style, border right width, फिर वही सब है, ठीक। तो बार बार ये रिपीट हो रही है, तो तुम्हें बहुत ज़्यादा ध्यान उसके अंदर नहीं देना है, बस यहाँ तुम देख लो इसका क्या सिंटैक्स होता है। border टेन पिक्सल मतलब कितना मोटा रहेगा, इसको अगर बढ़ाओगे तुम, इसको अगर हम लोग बढ़ाएंगे तो ये देखो मोटा होता जा रहा है, हमारा एलिमेंट का साइज भी बढ़ रहा है क्योंकि बहुत मोटा border दे दिया हमने 77 पिक्सल, ठीक। तो अब इतना पूरा ये border है, अगर यहाँ पर आके इसके ऊपर हवर करोगे तो ये देखो ये हाईलाइट हो जाएगा थोड़ा सा येलो कलर में, ठीक, हल्का सा येलो कलर में ये हाईलाइट हो रहा है border, जो भी है येलो कलर है या जो भी कलर है उसमें ये चीज़ हाईलाइट होता है, ठीक। और इसमें भी सेम चीज़ कर सकते हो, इसको हटा के ज़ीरो कर दोगे तो ऊपर का घट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, ठीक। ये border वाला हट गया यहाँ से। तो ऐसे हम लोग border दे सकते हैं। अभी अगर आप लोग एक चीज़ नोटिस करेंगे, ठीक, एक चीज़ अभी नोटिस करो, ध्यान से देखो, ठीक। अभी margin थोड़ी देर बाद डिस्कस करते हैं। अभी अगर इस पे आके देखोगे तो इसकी विड्थ 300 पिक्सल हमने दी थी, तो 300 पिक्सल यहाँ तक है, ठीक। अंदर वाली चीज़ जो है 300 पिक्सल है। ये यहाँ पर अगर हवर करोगे, आ, इधर ही कर, करो, देखो ये अंदर वाली चीज़ 300 पिक्सल है, 300 बाई एक सौ दस पिक्सल है, ठीक। फिर उसके बाद हमने padding दे दी है 25 पिक्सल, ठीक, 25 पिक्सल चारों तरफ से दे दी है, तो 25 पिक्सल वो ऐड हो गया है उसमें, ठीक। तो यहाँ पर ये 25 पिक्सल इधर से, 25 पिक्सल इधर से, 50, तो 350 पिक्सल हो गया ये टोटल, ठीक। इतना जो पूरा हमारा बॉक्स है ये 350 हो गया है। मतलब अगर हम लोग यहाँ से इस पॉइंट से लेके इस border से लेके इस border तक यहाँ तक देखेंगे तो 350 हो गया, क्योंकि 25 25 ऐड हो गया है। अगर मैं अभी घटाऊंगा, अगर इसको मैं रिड्यूस करूं इस 25 को, तो अभी देखना मेरा जो ये बॉक्स है वो छोटा होता जाएगा। अभी देखना, ये देखो छोटा हो रहा है, दिख रहा है ना, ऊपर से भी नीचे से भी दोनों साइड से छोटा हो रहा है। इसको अगर मैं ज़ीरो कर दूंगा तो काफ़ी छोटा हो जाएगा, ये देखो, हमारे बॉक्स का साइज बढ़ता है क्योंकि हम लोग उसके अंदर और भी स्पेस डाल रहे हैं, padding देके हम लोग स्पेस डालते हैं उसके अंदर। तो ये देखो बढ़ रहा है अभी, तो 25 हम हमारा था, ठीक, तो ये 25 हो गया है। और फिर उसके बाद जब हम लोग border देते हैं तब भी ये बढ़ता है। अभी देखो border 10 पिक्सल है, अगर इसको मैं छोटा करूंगा तो भी इसकी देखो विड्थ घट रही है। देखो अगर ज़ीरो कर दिया तो इतनी हो गई, और फिर आ, बड़ा करता हूँ तो भी देखो हमारा बॉक्स पूरा बढ़ रहा है ओवरऑल। तो अब आ, अभी अगर मैं इसको 50 कर दूँ, 50 पिक्सल मैंने कर दिया, और अगर इस पर आके हवर करेंगे हम लोग, यहाँ पर देखो इस वन पर आके अगर हवर करेंगे तो इस साइड अब अभी देखना तुम उसकी हाइट और विड्थ दिखाएगा, ठीक। तो हाइट देखो बढ़ के हो गई है 260, ठीक, हाइट और विड्थ बढ़ गई है। यहाँ पर तो उतनी ही है, ठीक, लेकिन ये ओवरऑल ये सब कुछ ऐड करके बता रहा है, padding border सब कुछ, कंटेंट padding border सब कुछ मिलाकर ये एलिमेंट कितनी स्पेस ये घेर रहा है वो ये डिसाइड कर रहा है, मतलब ये चीज़ बता रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर अभी देखना वो ऐसे हल्का टूल टिप बन के आएगा इधर। तो इधर देखो आ रहा है फोर फिफ्टी बाई टू सिक्सटी। तो फोर फिफ्टी कैसे हुआ, देखो थ्री हंड्रेड इतना था, थ्री हंड्रेड इतनी विड्थ थी यहाँ से यहाँ तक, ये जो हमारा टेक्स्ट था यहाँ से यहाँ तक की विड्थ जो भी थी वो थ्री फिफ्टी थी, ठीक। फिर उसमें पचास ये पच्चीस पच्चीस ऐड हो गया साइड साइड में, ठीक। तो पच्चीस पच्चीस कितना होता है पचास, तो तीन सौ पचास हो गया। फिर उसके बाद पचास और पचास और ऐड हो गया तो ये सौ हो गया, तो तीन सौ पचास प्लस सौ चार सौ पचास, इसीलिए इसकी विड्थ हो रही है चार सौ पचास, ठीक है। तो ऐसे ही हाइट में भी ऐड हो रहा है ऊपर नीचे, तो टोटल कितना ऐड हो रहा है सौ और प्लस ये डेढ़ सौ, मतलब टोटल ऐसे जोड़ लो पच्चीस और पचास पचहत्तर, पचहत्तर ऊपर पचहत्तर नीचे, तो पचहत्तर पचहत्तर ये पूरा हो गया वन फिफ्टी। तो टोटल इसमें वन फिफ्टी ऐड हो रहा है। तो टू हंड्रेड टेन था, उसमें वन फिफ्टी ऐड करोगे तो टू सिक्सटी हो जाएगा, वही यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक। तो जब हम लोग यहाँ पर हवर करते हैं तो ये आ, उसकी वो सारा कुछ border ऑर्डर का विड्थ ऐड करके तब दिखाता है। तो देखो इसकी विड्थ हमने दी थी 300 पिक्सल, ये देखो यहाँ पर हमने दिया था 300 पिक्सल, लेकिन इसकी ओवरऑल विड्थ बनके हो गई है, मतलब ओवरऑल विड्थ ग्रो होकर हो गई है साढ़े चार सौ। यहाँ पर हवर करोगे तो इस कोने में दिखाएगा, देखो इधर यहाँ पे दिख रहा है साढ़े चार सौ पिक्सल। तो अब ये हमारे ब्राउजर के अंदर साढ़े चार सौ पिक्सल की जगह ले रहा है, ठीक। अगर मैं इसको छोटा करूंगा तो ये जैसे ही साढ़े चार सौ पिक्सल से छोटा होगी हमारी डिवाइस, छोटी होगी हमारी डिवाइस, तो ये देखो स्क्रॉल बार आ, आ गया, ठीक। लेकिन हमने विड्थ दी थी 300 पिक्सल, तो इसकी विड्थ तो बढ़ गई है। अभी एक प्रॉब्लम है, ठीक, क्योंकि हमने विड्थ तो दी थी 300 पिक्सल, लेकिन ये बढ़ के हो गई है साढ़े चार सौ पिक्सल, और यहाँ पर हमने border दिया था टेन पिक्सल, इसको बढ़ा के पचास कर दो, नहीं तो ओवरराइट, मतलब जैसे ही चेंज करेंगे तुरंत यहाँ से रिलोड करेंगे वैसे ही ये ओवरराइट हो जाएगा, मतलब हट जाएगा। तो ये बढ़ के हो गई है साढ़े चार सौ पिक्सल। तो अब इसको कैसे हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, ठीक, क्योंकि एक प्रॉब्लम है, हम लोगों ने विड्थ दी थी 300 पिक्सल और ये हो गई है 400 पिक्सल ओवरऑल जो भी विड्थ है हमारा, ये हमारा एलिमेंट 400 पिक्सल कवर कर रहा है स्पेस। उसके लिए एक प्रॉपर्टी होती है बॉक्स साइजिंग, ठीक, border बॉक्स, ठीक। तो अगर अभी हम लोगों ने वहाँ पे 50 करके देखा था तो यहाँ पे 50 कर दो, नहीं तो वो तुरंत घट जाएगा जैसे हमारा पेज रिलोड होगा। तो यहाँ पर मैंने 50 कर दिया इसको, ठीक। तो अभी अगर आके देखोगे तो कुछ अलग सा दिख रहा है, ठीक। तो अगर यहाँ पर हवर करोगे तो उसकी विड्थ देखो 300 पिक्सल ही है, ठीक। तो ये क्या हुआ, ठीक, अभी इसको इसकी जो प्रॉपर्टी होती है दो दो वैल्यूज होती हैं इसकी। यहाँ पर एक कंटेंट बॉक्स होता है जो कि बाय डिफॉल्ट होता है। तो जब बाय डिफॉल्ट कंटेंट बॉक्स होता है तो उसमें जो भी हम लोग विड्थ देते हैं उसमें padding ऐड हो जाती है, फिर उसके ऊपर border ऐड हो जाता है और फिर ओवरऑल जो हमारा एलिमेंट होता है उसकी विड्थ बढ़ जाती है, ठीक। लेकिन इसको अगर हम border बॉक्स कर देते हैं तो क्या होता है, अभी देखना हमने जो विड्थ दी थी, ठीक, 300 पिक्सल, उतनी ही है वे विड्थ। ये देखो यहाँ पर अगर ऊपर देख पाओगे तुम यहाँ पर इधर, तो इसकी विड्थ 300 पिक्सल ही है। तो अभी ये एलिमेंट हमारा 300 पिक्सल ही स्पेस कवर कर रहा है हमारे जो ब्राउजर है उसके अंदर। तो अगर यहाँ पर आके देखोगे तो हमारा जो कंटेंट था उसकी विड्थ घट गई है, ठीक। उसकी विड्थ घट कितनी गई है, 300 थी पहले, अभी घट के 150 हो गई है। तो इस केस में क्या हो रहा हो रहा है, जब हम लोग बॉक्स साइजिंग border बॉक्स दे देते हैं तब हमारी जो विड्थ होती है उसी में से padding घटती है, ठीक, उसी में से padding होती है, फिर उसी में border भी इंक्लूडेड होता है। तो इसको अगर पूरे को ऐड करोगे तो 75 इधर 75 इधर, ठीक, तो 150 ये हो गया और फिर ये 150, तो ये टोटल मिला के 75 मतलब 150 150 टोटल मिला के ये 300 हो गया, ठीक। तो ऐसे होता है ये, जब हम लोग बॉक्स साइजिंग border बॉक्स दे देते हैं तो जितना विड्थ हम लोग दिए होते हैं उसी में से ये आ, मतलब उसी में से ये कैलकुलेट होके उतना माइनस हो जाता है, ठीक। तो जैसे कि अगर हम लोग अभी ये विड्थ है, ठीक, यहाँ पर अगर padding यहाँ पर आके हम लोग बढ़ाने लगते हैं, चलो ठीक, तो जैसे जैसे मैं padding बढ़ाऊंगा अभी देखना मेरी ये जो एक्चुअल कंटेंट की विड्थ है वो घटेगी, ठीक। देखो ये padding घट रही है, देखो घट रही, मतलब padding बढ़ा रहे हैं तो हमारा ये कंटेंट की विड्थ घट रही है। यहाँ देखो डेढ़ सौ से घट के एक सौ दो हो गया, ठीक। अभी ऐसे घटते घटते काफ़ी ज़्यादा घट जाएगी, ठीक। तो ये देखो घट गई है काफ़ी, फोर्टी फोर पिक्सल हो गई है। तो ऐसे अगर और बढ़ाएंगे तो ये देखो घटती जा रही घटती जा रही है, ठीक। तो हमारा जो ओवरऑल एलिमेंट है, ठीक, देखो घट के ये कंटेंट की विड्थ हो गई है ज़ीरो हमारी। यहाँ पर मैंने padding इतनी ज़्यादा दे दी है कि उसी में से सब्ट्रैक्ट करता जा रहा है, वो घटाता जा रहा है, घटाता जा रहा है, ठीक। अगर border भी बढ़ाते जाएंगे तो उसी में से घटेगा, जो हमारी विड्थ होगी उसी में से घटेगी, ठीक। तो अब देखो ये इतना मैंने दे दिया है, padding दे दिया है, क्या दे दिया मैंने padding 100, ठीक, 100 ऊपर दे दिया है padding, 100 नीचे दे दिया है, ठीक। तो 100 100 200 padding हो गई, प्लस border 100, ये 100, ठीक। तो ये पूरा मिला के 300 पिक्सल हो गया है, ठीक। तो सौ दो सौ पिक्सल में padding हो गई, 50 पिक्सल में border हो गया, कंटेंट के लिए कुछ जगह ही नहीं बची, कंटेंट की विड्थ हो गई 0, ठीक। तो अब देखो अगर इसके बावजूद भी मैं padding बढ़ाता हूँ यहाँ पर आके तो देखना क्या होगा। अभी एक बार अगर हम लोग यहाँ पर हवर करके देख लेंगे अपने एलिमेंट की विड्थ, एक मिनट छोटा हो जा, ठीक। यहाँ पर आके अगर एलिमेंट की विड्थ देंगे देखेंगे तो हमारी 300 है, ठीक। लेकिन अगर इससे आगे बढ़ाते हैं हम लोग, ठीक, देखो इससे आगे अगर बढ़ाएंगे तब देखो हमारे एलिमेंट की विड्थ बढ़ने लगी है। अभी ये देखो बढ़ के हो गई है 400, ठीक। तो padding हम लोग बढ़ा रहे हैं, ठीक। तो अब padding इसको थोड़ा सा आ, कोई 150 कर देते हैं ताकि कैलकुलेशन में आसानी रहे। तो padding मैंने कर दी 150, ठीक। तो डेढ़ सौ डेढ़ सौ तीन सौ हो गई, प्लस ये पचास पचास सौ, तो तीन सौ और सौ चार सौ हो गया। तो अगर यहाँ पर आके देखेंगे तो अब इसकी विड्थ हो गई है 400, और उसमें से कंटेंट की विड्थ कितनी है, 0। कंटेंट की विड्थ कुछ बची ही नहीं है, हम लोगों ने इतनी ज्यादा padding दे दी है। तो जब हम लोग बॉक्स साइजिंग border बॉक्स कर देते हैं तब विड्थ उसी में से, मतलब हमारा जो padding है या border है ये हमारे विड्थ में से ही घटता है, और घटते घटते एक पॉइंट पर जो हमारा जो पूरा कंटेंट है उसकी विड्थ घट जाती है, ठीक, पूरा एकदम जीरो हो जाती है। तब उसके बाद हमारा मतलब ये बढ़ना शुरू करता है, उसके बाद हमारे एलिमेंट की विड्थ बढ़नी शुरू होती है, उसके पहले नहीं होती है। जबकि अगर वो हमारा कंटेंट बॉक्स होता है, अगर बॉक्स साइजिंग कंटेंट बॉक्स होता है तो तुरंत ही हमारी विड्थ बढ़नी शुरू हो जाती है, ठीक। यहाँ पर देखो ये तब तक नहीं बढ़ा था जब तक कि मैंने इसकी विड्थ, मतलब जब तक कि उसके अंदर थोड़ी सी जगह थी, जब तक यहाँ पर थोड़ी भी जगह है उसी में से सब्ट्रैक्ट होगा, ठीक, उसी में से घटेगा। फिर उसके बाद जब तुम एक्स्ट्रा padding दे दोगे तब ये बढ़ता जाएगा। तो इतनी padding कभी देने की ज़रूरत पड़ती नहीं है, बहुत छोटी सी ज़रूरत पड़ती है, लेकिन मैं समझा रहा हूँ ताकि आपको समझ आए कि ये कब ये हमारा बढ़ना शुरू होता है। जो हमारा एलिमेंट होता है जब उसमें बहुत ज़्यादा padding या border दे देंगे, अगर मैं इसको रिफ्रेश करके एक बार मैं border भी बढ़ा के दिखाऊं यहाँ पे, तो अभी देखना ये बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, ठीक, बढ़ जा, देखो हमारा border बढ़ रहा बढ़ रहा है, ठीक। लेकिन अभी हमारे एलिमेंट की विड्थ अभी हमारी 300 ही है, क्योंकि अभी इतना स्पेस इसके अंदर बाकी है, अभी उसको भी कंज्यूम करेगा ये। जब मैं इसको 150 कर दूंगा तब वो पूरा कंज्यूम कर लेगा, क्योंकि आ, ये देखो ये हाँ बढ़ने लगा, ठीक, ये देखो ये बढ़ने लगा, ये, ये तो मैं 150 से ऊपर निकल गया ना, तो ये देखो, अरे यार इसको थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं ताकि हम लोग को दिखे। अच्छा, ये सौ पे ही करेगा, ठीक, सौ से ही वो बढ़ना कितना है यार, एक सौ हम्म एक सौ पच्चीस मैंने किया यहाँ पे, तो ये एक सौ पच्चीस ऊपर एक सौ पच्चीस नीचे, टोटल कितना हो जाएगा दो सौ पचास, ठीक, दो सौ पचास हो गया ये border, ठीक, प्लस ये कितना है, अरे इधर इधर वाला कैलकुलेट करो, एक सौ पच्चीस एक सौ पच्चीस दो सौ पचास हो गया, प्लस ये पचास, तो ये टोटल हो गया तीन सौ। तो तीन सौ हमारा एलिमेंट हो गया है। तो अभी तक अभी तक हम लोग का जो ये है, और ये कंटेंट वाला उसकी विड्थ हो गई है ज़ीरो। ये जो हमें बीच में दिख रहा है ये इतना padding है, ठीक, ये padding वाली चीज़ दिख रही है, ये देखो हवर करेंगे तो और ज़्यादा ग्रीन हो जाएगा वो, ये padding है और फिर उसके बाद border है, हमारा कंटेंट एकदम ज़ीरो हो गया। यहाँ पे अगर हवर करोगे तो कुछ नहीं दिख रहा है ब्लू कलर का। तो ये इसकी padding इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, कहाँ गई, हाँ मतलब padding नहीं, हम हम लोगों ने इस बार कंटेंट की विड्थ घटाई, मतलब कंटेंट हमारा ज़ीरो हो गया, इसका border की जो भी border की विड्थ बढ़ा के, ठीक। अब अगर इसके बाद हम हम लोग अगर बढ़ाएंगे वैल्यू तब हमारा पूरा एलिमेंट बढ़ेगा ओवरऑल, ठीक। ये देखो, हाँ, जबकि हमारा जो वो था अगर कंटेंट बॉक्स कर देंगे तो स्टार्टिंग में ही जैसे ही तुम एक पिक्सल दोगे स्टार्टिंग में ही बढ़ जाएगा। अगर इसको कमेंट कर देंगे तो डिफॉल्ट कंटेंट बॉक्स होता है, तो ये तुरंत बढ़ने लगता है, जैसे एक भी पिक्सल होता है। देखो ये थोड़ा सा भी है, ये बढ़ गया, उसमें एडअप होता जाता है, ठीक। ये देखो जैसे ही एक पिक्सल भी देंगे इसका इसका विड्थ बढ़ना शुरू हो जाएगा ये, ठीक, ओवरऑल विड्थ ये बढ़ जाता है। तो नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं, जब हम लोग coding करना स्टार्ट करते हैं CSS में, तो हम लोग बॉक्स साइजिंग हर एक एलिमेंट का ये border बॉक्स कर देते हैं, ठीक। तो हर एक एलिमेंट को अभी डिस्कस कर लेते हैं, यूनिवर्सल सेलेक्टर उसको बोलते हैं। तो उसको ऐसे अगर स्टार तुम दे दोगे, स्टार से सेलेक्ट कर दोगे तो इसको बोलते हैं यूनिवर्सल सेलेक्टर, ठीक। तो ये क्या करता है, हमारे पेज पे जितने भी एलिमेंट हैं उनका बॉक्स साइजिंग सेट कर देता है border बॉक्स। तो अब देखो ये इस इस पे सेट हो गया। अगर इस पे आके हवर करेंगे तो ये देखो हमारा ये अप्लाई हो रहा है बॉक्स साइजिंग border बॉक्स, ठीक। और इसकी स्पेसिफिसिटी बहुत कम होती है, हवर करोगे तो ज़ीरो दिखा रहा है, मतलब ये एलिमेंट से भी कम होती है स्पेसिफिसिटी, बहुत कम होती है, ठीक। अगर हम लोग यहाँ पर बॉक्स साइजिंग कुछ और दे देंगे ना तो तुरंत ही ओवरराइट हो जाएगा। तो हम लोग ऐसा करते हैं तुरंत, मतलब उसकी बॉक्स साइजिंग border बॉक्स कर देते हैं ताकि हमने जितना विड्थ दिया है उससे ज़्यादा हमारा एलिमेंट ना हो। नॉर्मल केसेस में उससे ज़्यादा भी हो सकता है अगर तुम padding और border को बहुत ज़्यादा बढ़ा बढ़ा देते हो, इतना ज़्यादा कि उसका एडअप करके मतलब अगर उसकी विड्थ से ज़्यादा हो जाता है तब हमारी उसकी विड्थ बढ़नी शुरू होती है।
बॉक्स साइजिंग में तुरंत ही, जो बॉक्स साइजिंग कंटेंट बॉक्स होता है उसमें तुरंत ही बढ़ने लगती है। तो अभी तक हमने डिस्कस किया content area जो कि सबसे अंदर होता है, फिर उसके बाद padding, फिर उसके बाद border. तो ये तीन चीज जो होती हैं, ये तीनों चीज मिलकर हमारा जो एलिमेंट है उसकी विड्थ डिसाइड करती हैं, विड्थ और हाइट, ठीक, दोनों चीज डिसाइड करती हैं। जैसे कि इस केस में 25 25 ये 50 हो गया, ठीक, और ये 50 50 100 हो गया। तो ये पहले तो ये border और padding दोनों को मिला के यही 150 हो गया, ठीक, ये 150 हो गया, और फिर उसके बाद ये 150, तो टोटल 300। तो इसीलिए हमारे एलिमेंट की विड्थ 300 है। अगर वहाँ पे कोने पे जाके देखेंगे तो वो 300 दिखा रहा है, ठीक। अब उसके बाद आता है margin. तो जो margin होता है हमारे एलिमेंट के विड्थ में नहीं इंक्लूडेड होता है, वो हमारे विड्थ के बाहर होता है, मतलब एलिमेंट से एक्चुअल में बाहर होता है। तो उस उसको समझने के लिए एक बार थोड़ा सा चेंज करते हैं इसमें, इस पेरेंट का पेरेंट को हटा दो, इसकी स्टाइल की ज़रूरत नहीं है, ठीक। हमारा ऐसा हो गया। अब हमने एक एलिमेंट टू क्रिएट किया था यहाँ पर, एक टू क्लास दिया था इसको, और इसमें भी सेम चीज़ कॉपी कर दो, मैंने सेम चीज़ कॉपी कर दिया है। अब अगर यहाँ पर चल के देखेंगे तो उसका कुछ कलर वलर अलग सा है, तो कहाँ गया टू, इसका बैकग्राउंड कलर ऐसा दे दो कि ताकि थोड़ा सा रीडेबल रहे। ये क्या है, ब्लरी वुड, ठीक, ये मैंने कलर दे दिया है जो भी है, और इसकी हाइट विड्थ उतना ही दे देते हैं, ठीक, हाइट विड्थ उतना ही दे दो जितना उसका था, और इसको भी हटा देते हैं क्योंकि ये हमने पहले ही अपने एचटीएमएल से रिमूव कर दिया था वन चाइल्ड, ठीक, तो उसको भी मैंने हटा दिया है, और फिर इसको हाइट विड्थ उतना ही दे दिया। अच्छा हाँ, हाइट हाइट तो दिया नहीं है, विड्थ दिया है और padding दिया है, और फिर border भी उतना ही दे दो, ठीक। margin समझने के लिए हम लोग ये कर रहे हैं तो, और इसका जो border का कलर है इसका कुछ और कर दो कलर, क्या कर देते हैं, हॉट पिंक, ठीक, हॉट पिंक कर दो। तो ये मैंने कर दिया ये ऐसा, ठीक। तो अब देखो यह है हमारा वन एलिमेंट, ठीक, ये वन एलिमेंट है, मतलब वन क्लास वाला एलिमेंट है, और फिर ये टू क्लास वाला एलिमेंट है, और इसको मैंने पेरेंट के अंदर रखा है, इसको पेरेंट के अंदर भी रखने की ज़रूरत नहीं है, इसको भी बाहर ही निकाल देते हैं, ठीक। इसको पेरेंट वाले को डिलीट कर दो, इसके ऊपर सीधा रख दो, ठीक। तो हमारा ये साइड साइड में आ गया वन टू, ठीक। तो अब देखो यहाँ पर, ठीक, ये देखो, ये इसमें इतना इतना हमारा content area है, फिर उसके बाद ये चीज़ padding है, फिर उसके बाद border है, सेम स्टोरी यहाँ पर भी है, इतना content area है, padding है, border है, ठीक। अब हम चलो इस पे चल के कुछ margin देते हैं, ठीक।
और ये देखो अभी यहाँ इस वाले इस, इससे भी सटा है, स्पैन से भी एकदम चिपका हुआ है ये हमारा जो वन वाला है, ठीक। तो अभी वन के ऊपर चल के कुछ दे दो margin, ठीक, जैसे padding देते हैं वैसे margin. तो अगर तुम्हें margin वाला स्टाइल देना है, अगर padding देना है तो पी लिख के इंटर दबा दो या टैब दबा दो, अपने आप पूरा padding लिख जाएगा। ऐसे ही margin अगर लिखना है तो margin लिख के इंटर दबा दो, ये पूरा लिख जाएगा, ठीक। अब margin यहाँ पर दे देते हैं फोर्टी पिक्सल, ठीक, मैंने दे दिया फोर्टी पिक्सल margin. अब देखो ये क्या हुआ, तो ये क्या हुआ है, margin top bottom left right सब इस पे फिफ्टी पिक्सल margin अप्लाई हो गया है। यहाँ पर आके देखोगे तो फिफ्टी नहीं फोर्टी, क्या बोला था मैंने, जो भी बोला था, तो फोर्टी परसेंट परसेंट नहीं पिक्सल, ठीक, तो फोर्टी पिक्सल ये स्टाइल अप्लाई हो गया, margin अप्लाई हो गया है, पता नहीं क्या क्या बोल रहा हूँ मैं। तो इस एलिमेंट पे हमारे 40 पिक्सल का margin अप्लाई हो गया है चारों तरफ से। तो margin से क्या होता है, अगर वो किसी भी एलिमेंट के पास है तो उतना दूर चला जाता है। जैसे ये टॉप से फिफ्टी फोर्टी पिक्सल दूर चला गया है। अगर मैं इसको और बड़ा करूंगा टॉप वाले को केवल, तो देखो टॉप से और दूर जाता चला जा रहा है, ठीक। ये हमारा एलिमेंट इतना ही है। अगर इसकी हाइट और विड्थ देखेंगे तो हाइट और विड्थ उतना ही है, देखो 300 पिक्सल, ठीक, 300 पिक्सल बाई साढ़े तीन सौ जो भी 352 है, ठीक। हमारा जो हाइट विड्थ है वो उतना ही रहेगा। अगर मैं इसको रिलोड करता हूँ, यहाँ से margin पूरा हटा देता हूँ, तब देखता हूँ, तब भी उसकी हाइट विड्थ उतनी है। वो 300 बाई, यहाँ पर देखना तो 300 बाई 352 उतनी ही है। और फिर इस पर मैं margin लगा देता हूँ, फिर देखता हूँ तब भी उतनी है। तो यानी कि margin जो होता है वो हमारे हाइट विड्थ में इंक्लूड नहीं होता है, वो उसके बाहर होता है। तो ये क्या होता है बेसिकली, जैसे मैंने टॉप से दिया 40 पिक्सल margin, तो ये इसके अगर आसपास कोई भी एलिमेंट था उससे दूर चला गया उतना, ठीक। तो ये इतना दूर जा रहा है, देखो दूर भाग रहा है ये, इतना मैंने 150 पिक्सल कर दिया, टॉप से इसको 150 पिक्सल दूर कर दिया मैंने, तो ये देखो हो गया दूर, ठीक। तो यहाँ पर अगर रिलोड करेंगे इसको फिर से, ठीक, तो आ, ये इस नीचे वाले से भी 50 पिक्सल दूर चला गया है, ठीक। अगर नीचे वाला बढ़ाएंगे margin, तो ये नीचे वाला एलिमेंट दूर जा रहा है। देखने में मतलब लग रहा है नीचे वाला जा रहा है, लेकिन एक्चुअल अप्लाई अप्लाई किस पे हो रहा है हमारा margin, ऊपर वाले पे। तो ऊपर वाला उसको नीचे वाले को ढकेल रहा है, बोल रहा है कि मतलब मुझसे इतना दूर रहो, मुझसे हंड्रेड पिक्सल दूर रहो, मैंने हंड्रेड कर दिया, तो उतना स्पेस वो कवर कर ले रहा है, ठीक, तो उसको नीचे भेज रहा है। तो ये होता है margin. margin हमारे एलिमेंट के बाहर होता है, ठीक। तो ऐसे एलिमेंट को हमने दूर दूर कर दिया। तो हम कितना भी margin दे दें अपने एलिमेंट्स पे, हमारे हाइट विड्थ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, हमारी हाइट विड्थ उतनी ही रहेगी। इसको मैं बढ़ा के 400 कर दूं अगर, देखो 400 कर दिया, सारे तरफ से 400 400 पिक्सल का margin हो गया, लेकिन एलिमेंट की हाइट विड्थ उतनी ही है 300 बाई 352, ठीक। तो margin देने पर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है हाइट विड्थ पर, ठीक। तो ये मैंने ये वाला नीचे एलिमेंट इसलिए रख दिया ताकि आपको ये दिखे कि हाँ इस वाले एलिमेंट से भी ये दूर जा रहा है, ठीक, नीचे से भी दूर जा रहा है, ऊपर से भी दूर जा रहा है, हर तरफ से ये दूर जा रहा है। तो अगर हम लोग यहाँ पर अगर बॉडी पे इंस्पेक्ट करेंगे, ठीक, हमारा जो बॉडी था, बॉडी पर आ जाओ ये, तो बॉडी पर अगर इंस्पेक्ट करेंगे तो देखो यहाँ पर by default user agent style sheet, यहाँ पर margin 8 पिक्सल है, ठीक। इसीलिए ये हमारा जो एलिमेंट है, कोई भी एलिमेंट रखते हैं तो ये साइड से अपने आप, ठीक, अगर मैं इसकी margin एकदम ज़ीरो कर दूं, हटा दूं, तो भी ये देखो साइड से इतना दूर रहता है हमेशा, हमने देखा होगा स्टार्टिंग से ही, ठीक। तो अगर मैं यहाँ पर आके बॉडी का margin ज़ीरो कर दूं तो क्या होगा, ये सट जाएगा, देखो साइड में सट गया इधर, ठीक, साइड में सट गया पूरा। अगर मेरे पास बहुत लंबा सा ये होता पैराग्राफ, इसमें जो मैंने विड्थ सेट कर रखी है इसकी विड्थ हटा देता हूँ, अगर इसकी विड्थ हटा देता हूँ तो ये देखो अगर बॉडी पे margin रहेगा, ठीक, मैंने अपनी वाली margin हटा दी तो user agent style sheet apply हो गई, ठीक। अगर अपनी वाली लगा दूंगा तो ये क्रॉस आउट हो जाएगी और मेरी अप्लाई हो जाएगी, क्योंकि मेरे वाले की स्पेसिफिसिटी ज़्यादा है, ठीक, मेरे वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो ये इसको मैंने आ, हटा दिया, ठीक, इसको मैंने रिमूव कर दिया, तो ये पूरा पूरा एज टू एज स्ट्रेच हो रहा है, ठीक। अब यहाँ पर देखोगे तो ये ये देखो टॉप को नहीं टच कर रहा है, जो हमारा हेलो वर्ल्ड है। तो हर एक H1 में, पी पी टैग में और H2 H3 में सारे हेडिंग वाले जो भी एलिमेंट्स होते हैं उसमें बाय डिफ़ॉल्ट कुछ margin होती है, ठीक। तो margin होती है अच्छे के लिए होती है ताकि हमारे लाइंस में स्पेस ही रहे, ठीक। तो यहाँ पर अगर आके देखोगे तो ये है margin ब्लॉक, ठीक, और margin block and block start. तो ये बेसिकली एक तरह से टॉप और top, margin top margin bottom का ही एक दूसरा तरीका है लिखने का, ठीक। तो ये margin टॉप और margin बॉटम होता है कुछ, ठीक, यहाँ पर कुछ कुछ मतलब, और ये ई एम देख रहे हैं हम लोग, ई एम, ठीक। तो ई एम को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे जिसमें हम लोग CSS यूनिट्स को डिस्कस करेंगे। तो अभी तक हमने केवल मेनली पिक्सल और परसेंट यही दो हमने यूनिट्स देखी है, ठीक, हमने यही दो यूनिट्स देखी है। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ये सारी ई एम, आर ई एम और कई सारी यूनिट्स होती हैं, view port width, view port height, वो सारी यूनिट्स भी हम लोग डिस्कस करेंगे एक एक अलग से वीडियो में, जिसमें हम लोग केवल CSS की यूनिट से डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर आकर अगर मैं एच वन को भी margin ज़ीरो दे दूँ, एच वन को मैं margin अगर ज़ीरो दे देता हूँ, एम लिख के एंटर किया और ज़ीरो कर दिया, तो देखो ये एकदम ऊपर तक चला गया, ठीक। और फिर बॉडी को भी margin ज़ीरो दे दिया तो एकदम देखो ये सट गया, एकदम ऊपर जाके ये सट गया, ठीक, एकदम चिपक गया ऊपर से जाके। अगर मैं इसको कोई बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ, बैकग्राउंड कलर क्या दे दें, यही दे देते हैं, ठीक। तो देखो एकदम ऊपर से ये सट गया है, ठीक, क्योंकि बॉडी का भी मैंने margin ज़ीरो कर दिया, इसका भी margin मैंने ज़ीरो कर दिया, एच वन का भी, ठीक। अब इसके बाद पी टैग है, अब आप लोग इसका margin ज़ीरो करिए, ठीक, ज़ीरो करके देखिए क्या होता है। मैं वेट कर रहा हूँ, मैं उम्मीद करता हूँ आपने इसको कर दिया होगा margin ज़ीरो। कैसे करेंगे, पी को सेलेक्ट कर लो पी टैग से और margin कर दो ज़ीरो, ये देखो तो ये हमारा उस पर जाके चिपक गया एकदम से ऊपर, ठीक, यहाँ पर ऊपर जाके चिपक गया है। और यहाँ पर अगर देखेंगे तो इसकी margin ज़ीरो हो चुकी है, ठीक, कोई भी वो येलो वाला पार्ट नहीं है। यहाँ पर देखो ज़ीरो है, अगर यहाँ पर इसको हटा देंगे तो इस पर सोलह पिक्सल margin है, top and bottom margin, top and bottom, left right कोई पिक्स कोई भी margin नहीं है। इस पर भी अगर इसको रिमूव कर देंगे तो इस पर और भी ज़्यादा margin है, twenty one point four pixel margin है, ठीक, टॉप एंड बॉटम। तो हम लोग नॉर्मली पी टैग और एच वन से margin नहीं रिमूव करते हैं, लेकिन बॉडी से हम लोग margin को रिमूव करते हैं। तो इसको हटा देते हैं अभी के लिए, इसकी margin को और इसकी margin को हटा देते हैं, बॉडी के margin को रखा रहने देंगे। बॉडी की margin को हम लोग स्टार्टिंग में ही हटा देते हैं। जैसे हम लोग जब बॉक्स साइजिंग border बॉक्स लिखते हैं तो उसी टाइम पर हम लोग बॉडी की जो margin होती है उसको भी ज़ीरो कर देते हैं, ताकि हमारा एलिमेंट एकदम किनारे किनारे तक जाए। फिर उसके बाद हम लोग को अगर खुद से margin या padding देना होता है तब हम लोग खुद से देते हैं, ठीक, जो डिफ़ॉल्ट margin होती है उसको हटाते हैं। ये तो हमने डिस्कस कर लिया box model के बारे में, उसमें content area देख लिया, padding देख लिया, border भी देख लिया और margin भी देख लिया। तो चलो यहाँ पर एक बार फिर से margin दे देते हैं और इसकी विड्थ तीन सौ पिक्सल कर देते हैं एक बार फिर से, ठीक, विड्थ तीन सौ पिक्सल मैंने कर दिया और margin मैंने दिया था, इसको अनकमेंट कर देता हूँ एक बार, ठीक। तो ये हो गया। और इस पे भी चलो margin दे दो 400 पिक्सल, 340 पिक्सल जो भी था, ठीक, दोनों पे मैंने margin दे दिया है, ठीक। तो आ, ये तो हो गया पूरा box model, उसमें margin, padding, border, content area सब कुछ हमने डिस्कस कर लिया। अब दो प्रॉपर्टीज़ और हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो कि box model के अंदर नहीं आती हैं लेकिन इसी से रिलेटेड हैं, ठीक, काफ़ी सिमिलर है, ठीक। आ, तो अभी हम लोग इसका border थोड़ा सा पतला करते हैं, आ, थोड़ा सा पतला मतलब चलो एट पिक्सल कर देते हैं, ठीक, और इसका भी एट पिक्सल ही कर दो, इसका और भी पतला कर दो, फोर पिक्सल कर दो, ठीक। तो border मैंने पतला कर दिया, border पतला किया, margin दे दिया कम, नहीं नहीं ये नहीं करना था, border को पतला करना था। इसको कर दो एट पिक्सल, ठीक, और इसको कर दो फोर पिक्सल, देखते हैं क्या अंतर होता है, ठीक। तो मैंने दे दिया थोड़ा सा पतला border दोनों में, ठीक। तो एक प्रॉपर्टी होती है border radius, ठीक। तो border radius क्या करती है, अगर हम लोग को किसी भी एलिमेंट का कोना जो है राउंडेड करना है, ठीक, राउंडेड कॉर्नर करना है, तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं border radius. जैसे border radius दे दिया, अब इसको हम लोग पिक्सल्स में देते हैं, पिक्सल्स में भी देते हैं, परसेंटेज में भी देते हैं, ठीक। तो अभी पहले पिक्सल में देखते हैं करके, तो मैं कर देता हूँ कुछ भी टेन पिक्सल कर दो, ठीक। मैंने टेन पिक्सल कर दिया, अब ये देखो कितना मस्त राउंडेड इसका border हो गया है, ठीक। इससे हमारे हाइट विड्थ या किसी भी चीज़ में कोई फ़र्क नहीं आता है, ना तो border में कोई फ़र्क आएगा, चार पिक्सल रहेगा border भी जितना हमने दिया था यहाँ पर, ये देखो चार पिक्सल दिया था, ना तो किसी margin में, padding में, ना तो हाइट विड्थ में, किसी में कोई भी चेंज नहीं आता है, ठीक। हमारा जो भी पूरी विड्थ थी उतनी ही है, तो इससे कोई फ़र्क नहीं आता है, बस हमारा थोड़ा सा राउंडेड कॉर्नर हो जाता है, ठीक। और इसमें आके border radius तुम चाहो तो और भी दे सकते हो, 25 पिक्सल दे दो, ज़्यादा ज़्यादा उसका कोना राउंडेड हो जाएगा, थोड़ा सा ज़्यादा राउंडेड है ये, ठीक। अब इसी का यूज़ करके हम लोग सर्कल भी बनाते हैं, सर्कल, इलिप्स, कोई भी शेप बनाते हैं, ठीक। तो उसको आ, सर्कल बनाने के लिए हमें border radius को 50 परसेंट देना पड़ता है, ठीक। अब 50 परसेंट दे दिया, देखो ये इलिप्स बन गया है, ठीक, सर्कल नहीं बना है। तो ये सर्कल कैसे बनेगा, तो सर्कल बनाने के लिए हमारा स्क्वायर होना चाहिए, ठीक। अभी ये जो है स्क्वायर नहीं है, इसकी विड्थ हाइट बराबर नहीं है, ठीक, मतलब अलग अलग है। तो इसकी भी विड्थ दे दो, 300 पिक्सल विड्थ दिया है, हाइट दे देते हैं 300 पिक्सल। अब हाइट, तो देखो इस केस में हमें हाइट देने की ज़रूरत है। अगर मान लो किसी भी तुम्हें इमेज को या किसी भी चीज़ को तुम्हें एकदम सर्कल बनाना है, तो उस केस में तुम्हें विड्थ हाइट देने की ज़रूरत है। दोनों को इक्वल दोगे तो पहले तो स्क्वायर बनेगा वो, ठीक, फिर उसको अगर मैं इसका border radius हटा देता हूँ तो देखो ये पूरा एक स्क्वायर है, ये टू वाले पे आ जाते हैं, ये एक पूरा स्क्वायर है, इसकी हाइट और विड्थ दोनों बराबर है, ठीक। और यहाँ पर भी हवर करेंगे तो हाइट विड्थ 300 पिक्सल 300 पिक्सल इधर दिखेगा, अभी देखना, ये देखो उधर 300 पिक्सल बाई 300 पिक्सल इसकी हाइट विड्थ दोनों दिख रही है, ठीक। तो अभी स्क्वायर बन गया, ठीक। अब इसको मुझे एक सर्कल बनाना है तो border radius 50 परसेंट दे दूंगा तो ये सर्कल बन गया। तुम चाहो 100 परसेंट भी दे दोगे तब भी सर्कल बन जाएगा। अब ये टेक्स्ट इसके बाहर जा रहा है क्योंकि वो आ, मतलब आ, हमारा जो भी हाइट विड्थ थी ना उसमें से कोना कोना कट गया है, ठीक। ओवरऑल हाइट विड्थ उतनी ही है, ठीक, ओवरऑल हाइट विड्थ उतनी ही है, लेकिन अब उसमें से उसको राउंड करना था तो कंटेंट को वो नहीं मूव कर रहा है, बस केवल कॉर्नर को राउंड कर दे रहा है, तो हमारा परफेक्ट सर्कल बन गया है, ठीक। यहाँ से कंटेंट अगर हटा दोगे तो और अच्छा लगेगा।
ये देखो एकदम सर्कल बन गया। तो अब मैं आपको एक टास्क देता हूँ कि इस सर्कल के अंदर आप, आप अपनी फ़ोटो रखिए, ठीक, और ऐसे ही सर्कल में ही देखिए, उसके बाहर ना जाए, ठीक। आप लोग इस वीडियो को पॉज कर दीजिए, अपना एक फ़ोटो यहाँ पे डाउनलोड करके यहाँ पे रख के और उस सर्कल में लगा के देखिए, ठीक, देखिए कर पाते हैं कि नहीं आप। तो एक मैं एक टिप दे देता हूँ, ठीक। जब आप इसके अंदर, जब इस सर्कल के अंदर अपनी इमेज रखेंगे, जैसे जो भी ये टू हमारी डिव टू है ये, इसके अंदर जब आप इमेज रखेंगे तो इमेज इससे बाहर जाएगी, बाहर जाती हुई दिखेगी, जैसे भी हमारा टेक्स्ट दिख रहा था। तो बाहर जाती हुई ना दिखे उसके लिए हम लोगों ने क्या देखा था, हमारे टेक्स्ट से नीचे बाहर जा रहा था कंटेंट, तो क्या हम लोगों ने किया था, ओवरफ्लो हिडन। तो ओवरफ्लो अगर हिडन कर देंगे आप तो ये नहीं दिखेगा, जो भी हमारी इमेज बाहर जाती हुई रहेगी वो नहीं दिखेगी। तो चलो करके देखो, मैं उम्मीद करता हूँ आपने कर लिया होगा, ठीक। तो अभी मैं करके दिखाता हूँ, मेरी कोई इमेज होगी यहाँ पर, मैं देखता हूँ यहाँ पर अगर कोई इमेज हो यहाँ पर, तो ये है मेरी, ये है मेरी एक इमेज, ठीक। इसी को मैं अपने प्रोजेक्ट में रख लेता हूँ। मैंने ये इमेज रख ली, इसको रीनेम कर देता हूँ, मैंने मी डॉट जी जे पी जी कर दी, ठीक। अब अब इसको हम अपने इसमें रख देंगे, ठीक। यहाँ पर उसका सोर्स दे देंगे, ठीक। और एक टैग में कुछ देने की ज़रूरत है नहीं अभी, चलो अनुराग सिंह लिख दो, क्या फ़र्क पड़ता है, अनुराग लिख दो बस, ठीक। अब ये देखो, ये इतनी बड़ी हो गई इमेज, क्योंकि इसका जो भी इंट्रिंसिक विड्थ थी, यानी कि यहाँ पर अगर आके देखोगे तो ये कितने बाई कितने की है, थ्री थाउजेंड बाई फोर थाउजेंड इतने की है। और हमारे ब्राउज़र की विड्थ देखो कितनी है, हमारे ब्राउज़र की विड्थ है एक हज़ार, तो ये तीन हज़ार, मतलब तीन गुना हमारे ब्राउज़र से इसकी ज़्यादा विड्थ है, इसीलिए इतना बड़ी आ रही है, कुछ पता ही नहीं चल रहा है क्या कहाँ पे है, ठीक। तो बहुत ज़्यादा है। तो हमने क्या देखा था, इमेज जब बहुत ज़्यादा बड़ी होती है उसकी विड्थ हम लोग सेट करते हैं हंड्रेड परसेंट, ठीक। आप लोग को स्टार्टिंग वाले वीडियो से याद होगा, हमने यहाँ पे दिया था style width is equal to hundred percent, ठीक। तो अब हम लोग CSS सीख लिए हैं तो यहाँ पर नहीं देंगे विड्थ, हम यहाँ पर देंगे विड्थ, ठीक। तो यहाँ पर आ जाओ, लिखो I M G और विड्थ हंड्रेड परसेंट। तो हंड्रेड परसेंट देने से क्या होगा, बताओ क्या होगा। लास्ट वीडियो में मैंने डिस्कस किया था, ये जो इमेज है वो अपने पेरेंट की विड्थ ढूंढेगा, उसकी जितनी भी विड्थ होगी उसका हंड्रेड परसेंट कर देगा, ठीक। तो इसके पेरेंट की विड्थ कितनी है, तीन सौ पिक्सल, इसका पेरेंट ये है वन, उसकी विड्थ तीन सौ पिक्सल है, तो ये इसकी इसकी विड्थ तीन सौ पिक्सल कर दिया, ये देखो, ठीक। अगर हम लोग इमेज आके देखेंगे तो इसकी विड्थ हाँ अच्छा तीन सौ पिक्सल नहीं है क्योंकि उसमें से padding भी है, ठीक। यहाँ पर अगर आके देखोगे तो ये है दो सौ चौंतीस पिक्सल है इसकी विड्थ। जब भी कंटेंट की विड्थ होती है उसको ये उसको ये मानता है, ठीक। जब भी हम लोग परसेंट में वैल्यू देते हैं तो अपने कंटेंट की विड्थ से डिसाइड करता है। तो क्योंकि हमने padding और border ये दोनों चीज़ दे दिया था, ठीक, थोड़ा थोड़ा, तो उसमें से घट गया है। ओवरऑल 300 पिक्सल था तो 300 पिक्सल से घट गया है, तो 300 पिक्सल से घट के 234 बचा है, तो ये 234 इसकी विड्थ है, ठीक। अब ये बाहर जाता हुआ दिख रहा है, तो बाहर जाते हुए को कैसे रोकेंगे, इसको हम लोग कर देंगे ओवरफ्लो हिडन। कहाँ पर करेंगे, यहाँ पर, ठीक, वन पर ओवरफ्लो हिडन कर देंगे। तो इससे क्या होगा, हमारे इस एलिमेंट से जो भी बाहर जा रहा है, ठीक, वो हाइड हो जाएगा। अच्छा वन पे नहीं, ये वन हमारा इसका वो ही नहीं है, ठीक, हमारा जो पेरेंट है ये टू है, तो टू पर हम लोग देंगे ओवरफ्लो हिडन, ठीक, क्योंकि ये टू के अंदर हमने रखा था, ठीक। तो अब देखो ये उसके बाहर जो जा रहा था वो तो गायब हो गया, लेकिन थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है क्योंकि ये हमारा बैकग्राउंड कलर ये है ना, इसीलिए। तो यहाँ पर अगर हम लोग आके ये एक मेरे पास ट्रांसपेरेंट इमेज है, इसको मैं यहाँ पर रखता हूँ, ठीक, और इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, इसका नाम मैं रख देता हूँ मी, ठीक, और मी डॉट पी एन जी है तो इसको मैं चेंज करके यहाँ पर पी एन जी कर देता हूँ, ठीक। तो अब अगर चल के देखोगे तो ये जो भी मैंने इसका बैकग्राउंड कलर दिया था, ये कहाँ गया इसका बैकग्राउंड कलर, वो मेरे बैकग्राउंड में दिख रहा है अब, ठीक। तो यहाँ पर देखोगे ये मैं कुछ भी चेंज कर सकता हूँ बैकग्राउंड कलर, यहाँ से कुछ भी मैं चेंज कर सकता हूँ। कैसे मैंने किया, एक मिनट, ये देखो जो भी कलर है ना, इस पर अगर क्लिक करोगे तो ये हमारे पास एक कलर पिकर आ जाएगा, और फिर यहाँ पे पूरा कोई भी कलर चेंज कर सकते हो तुम, ये ग्रीन कर दो, कुछ भी कर दो, देखो ये कलर चेंज कर दिया मैंने, ठीक। तो हम सर्कल के अंदर अपनी इमेज ऐसे रख सकते हैं। अब हम लोग जब आगे चलेंगे और भी प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस करेंगे तो हम लोग देखेंगे कि कैसे, अभी मैं क्विकली अगर करके दिखा दूं तो हम लोग एकदम से सेट कर सकते हैं इसको, एकदम बढ़िया से इसकी विड्थ और भी बढ़ा सकते हैं चाहे तो। देखो मैंने बढ़ा दिया, ठीक। और margin को हम लोग नेगेटिव में भी दे सकते हैं, तो अगर मैं इसको margin, ठीक, मुझे थोड़ा सा ऊपर लेके जाना है, ठीक, तो margin टॉप Margin top minus twenty pixel अगर मैं थर्टी पिक्सल कर दूं तो देखो ऊपर जा रहा है, ठीक। तो margin हम लोग नेगेटिव में भी दे सकते हैं, ठीक। margin अगर नेगेटिव में देंगे तो वो आ, और उस तरफ चला जाएगा, उससे दूर जाने की बजाय उसके तरफ चला जाएगा, ठीक। तो नेगेटिव margin ये करता है, ठीक। आ, जैसे हम लोग अगर इस पर margin नेगेटिव कुछ भी दे देंगे तो और ऊपर भागेगा वो, ठीक, दूर जाने की बजाय और ऊपर चला जाएगा। तो margin थर्टी पिक्सल दे दिया मैंने। अब ये देखो ये और तुम एडजस्ट कर सकते हो, माइनस में और भी कम दे दो, ठीक। ये दे दिया इतना सिक्सटी पिक्सल, ठीक। और इसकी विड्थ और भी बढ़ा दो, तो अभी देखना तो ये विड्थ तो बढ़ा रहा हूँ लेकिन ये सेंटर में नहीं है, ठीक। तो margin लेफ्ट दे दो माइनस में, margin left minus sixty pixel, ठीक। सिक्सटी पिक्सल नहीं, मतलब जितना भी एडजस्ट हो जाए बीच में, देखो ट्वेंटी करके एडजस्ट हो जा रहा है, ठीक। तो ये देखो ये मेरा बन गया, एकदम सेंटर में आ गया है। तो ये कुछ एक आ, कुछ ऐसा ही है, ये देखो, ठीक, कुछ ऐसा ही बन गया है हमारा ये। अगर आ, तो एक एक मिनट एक मिनट इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक। यहाँ से हम लोग सेलेक्ट करके कॉपी भी कर सकते हैं। तो मैंने कॉपी कर लिया और यहाँ पर आके मैंने पेस्ट कर दिया, ये यहाँ पे कर देता हूँ अपने इमेज में, ठीक, क्योंकि इमेज को हम लोग स्टाइल दे रहे हैं, ठीक। और ये क्या मिस हो गया, एक बार रीलोड करो, कुछ तो छूट गया है। ये विड्थ, हाँ विड्थ हम लोगों ने बढ़ाया था, कितना किया था, 120, 140 कितना किया था, विड्थ 130 कर दो, जितना भी सेंटर में हो जाए, 125 कर दो, ठीक, 25, ठीक। तो ये लगभग वैसे ही हो गया, ये देखो, ठीक। और इसको अगर हाइट विड्थ बड़ा कर देंगे तो हमारी इमेज भी बड़ी हो जाएगी। इसकी हाइट विड्थ कहाँ गया हमारा टू वाला, इसकी हाइट और विड्थ कर दो 500 पिक्सल, तो अभी देखना ये बड़ी हो गई इमेज। और इसको चाहो तो ऊपर लिख सकते हो, इसको ऊपर आके यहाँ से कट करके सबसे ऊपर पेस्ट कर दोगे, यहाँ पर ये किधर कर देते हैं, यहाँ पर कर देते हैं, ठीक। तो ये हमारा ऊपर आ गया और ये देखो, तो अब इसको फिर से हमें एडजस्ट करना पड़ेगा इस इमेज को, अंदर वाली को, ठीक। तो इसकी ये हो गई margin टॉप 110 पिक्सल कर दो और margin लेफ्ट भी ऐसे। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, इस पर डबल क्लिक करके इसको मतलब ड्रैग कर रहा हूँ, नॉर्मली इसे ड्रैग करते हैं, अभी मैं माउस पैड यूज़ कर रहा हूँ तो डबल क्लिक करके इसे ड्रैग करना है, और ड्रैग करेंगे तो ऐसे वो मतलब उसकी वैल्यू चेंज होती है, ठीक। तो ये थर्टी सिक्स, इसको थर्टी फाइव कर देते हैं, उसको एक सौ दस कर देते हैं, इसको कर दो थर्टी फाइव, और इसको कर दो 110, 110, ठीक। तो ये हो गया हमारा इस तरह से कुछ। अब इसमें ये जो बैकग्राउंड कलर है ना, ये अभी हम लोग आ, एक आ, चलो इसी का इसी टाइप का कोई एक बैकग्राउंड कलर दे देते हैं, लेकिन इसमें ग्रेडियंट है, ठीक, एक ग्रेडियंट है जो कि चेंज हो रहा है इधर से उधर, तो हम लोग वो हम किसी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, लेकिन नहीं, ये तुम्हारा काम है, तुम खुद से गूगल करो, खुद से सर्च करो और देखो कि बैकग्राउंड कलर में एक ग्रेडियंट कैसे देते हैं, ठीक। तुम खुद से सर्च करो और लगा के देखो ग्रेडियंट कैसे देते हैं। अभी के लिए मैं कुछ स्काई ब्लू सा कलर दे देता हूँ इसमें, ठीक। इसका जो बैकग्राउंड कलर है इसको स्काई ब्लू कर देता हूँ। इसके ऊपर अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ जाएंगे, ये स्काई ब्लू या कोई सा भी, कौन सा ये वाला कलर, कौन सा कलर है इधर, हाँ ये वाला है, तो कुछ ऐसा कलर दे देते हैं, ठीक। तो अरे, तो मैंने ये वाला कलर दे दिया। इस कलर कोड को मैं कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर आके मैं ये जो भी था इसको मैं यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। तो अब ये मेरा हो गया बैकग्राउंड कलर ऐसा, ठीक। तो अब तुम्हारा ये काम है, तुम उसमें देखो ग्रेडियंट कैसे लगाते हैं, गूगल पे सर्च करो। तो ये तो हो गया border radius, कैसे हम लोग border radius का यूज़ करके हम लोग अपने border का रेडियस जो है, border का रेडियस नहीं, अपने जो भी एलिमेंट का जो भी राउंडेड कॉर्नर बना सकते हैं, ठीक। तो ये हो गया border radius. और फिर एक प्रॉपर्टी होती है आउटलाइन, ठीक। तो वो आउटलाइन देखने में तो border की तरह ही होती है। अगर मैं आउटलाइन कर दूं और उसको देते भी border की तरह ही है, जैसे मैं आउटलाइन कर देता हूँ फाइव पिक्सल सॉलिड, ठीक, और ग्रीन कर देता हूँ, ठीक, एकदम ऐसे ही है। देखो देखने में एकदम border की तरह ही लग रही है, है ना, एकदम border की तरह लग रही है। इस फाइव पिक्सल को अगर मैं फिफ्टीन पिक्सल कर देता हूँ तो देखो फिफ्टीन पिक्सल हो गई। तो इसमें और border में डिफरेंस क्या होता है, अगर मैं इस पे भी आके नीचे वाले पे भी आके, अगर मैं नीचे वाले पे भी आके मैं लगा दूं, नीचे वाला हमारा वन हो गया, पहले ऊपर वन था, अब नीचे मैंने वन कर दिया। यहाँ पर भी अगर मैं आकर आउटलाइन लगा देता हूँ कुछ, और ये देखो एकदम border, अगर border वाला मैं नीचे लेके आऊँ तो एकदम वही स्टाइल है, border एट पिक्सल सॉलिड, फिर जो भी कलर है, और इसका भी वैसे ही है, ठीक। तो इसको मैंने कॉपी कर लिया और यहाँ पर मैंने लगा दिया फिफ्टीन पिक्सल का ये आउटलाइन। तो देखो इस पर भी आउटलाइन हो गया, border ब्लू वाला तो दिख ही नहीं रहा उसके आगे। इसको मैं, ये ब्लू था, ये टील था, इसको मैं ऑरेंज कर देता हूँ थोड़ा सा ताकि दिखे यहाँ पर, ठीक, तो इसके अंदर ये border था। ठीक, तो border और outline में क्या डिफरेंस होता है, अगर मैं इसको हवर करूँगा तो देखो मेरी जो विड्थ है वो नहीं चेंज हो रही है। ठीक, हमारी ये विड्थ को नहीं अफेक्ट करता है, ये बस केवल उसके बाहर आ जाता है। ठीक, और दूसरा एलिमेंट अगर उसके आसपास आता है तो उसके ऊपर भी ये चढ़ जाएगा। ठीक, अगर मैं इसका और भी बढ़ा देता हूँ, इसका कलर मैं चेंज कर देता हूँ ग्रीन से कुछ और, ठीक, ग्रीन से मैं चेंज करके ये कर देता हूँ। ठीक, इसका मैंने ये चेंज कर दिया है और कोई दूसरा कलर दे देते हैं, चेंज हो जा, ये वाला कलर दे देते हैं। ठीक, तो ये मैंने किसका किया है, outline का कलर मैंने चेंज कर दिया है, आरजीबी में आ गया है। इसको कन्वर्ट करके यहाँ पे अगर क्लिक करोगे तो वो हेक्स वैल्यू में भी हो जाएगा, तो जो भी तुम प्रेफर करो वो कर सकते हो, कोई मैटर नहीं करता, सेम कलर रहेगा। तो यहाँ पर ये outline अगर मैं इसको बढ़ाता जाऊँ, बढ़ा के अगर 55 कर देता हूँ तो देखना ये उसके ऊपर चढ़ गया है, इस वाले एलिमेंट के ऊपर आ गया है। ठीक, लेकिन उसको पुश नहीं करना कर रहा है नीचे। तो जब हम लोग outline देते हैं ना तो वो किसी भी एलिमेंट को पुश नहीं करता इधर उधर कि मैं आ रहा हूँ तुम इधर से खिसक जाओ, मेरे लिए जगह करो, उसके ऊपर चढ़ जाता है। ठीक, सीधा उसके ऊपर चढ़ जाता है, ऐसे ही इसके ऊपर चढ़ गया और इसका outline इसके ऊपर चढ़ गया, सब एक दूसरे के ऊपर चढ़ गए हैं। ठीक, इसका भी outline अगर मैं बढ़ा दूँ, कहाँ गया आ, ये इसका भी outline मैं कर देता हूँ 55, तो ये देखो ये भी इसके ऊपर आ गया है। ठीक, तो outline कभी भी इमेज की जो भी विड्थ और हाइट होती है उसको नहीं अफेक्ट करता है। यहाँ पर अगर आके देखोगे तो इसकी भी विड्थ तीन सौ पिक्सल है। ठीक, विड्थ हाइट जितनी भी थी और इसकी भी मतलब जितनी भी सेट किया था हमने 500 किया था, उसकी भी 500 है। ठीक, तो outline देखने में border की तरह ही होता है, लेकिन वो हमारे उसको नहीं चेंज करता है, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, हाइट और विड्थ को नहीं चेंज करता है। ठीक, <laughs> भूल गया था। तो ये हो गया outline. ठीक, तो इस वीडियो में हमने देखा margin, padding, border, content box, और फिर उसके साथ साथ हमने देखा ये outline देखा और border radius देखा। इतनी सारी प्रॉपर्टीज हमने स्टडी की और box model समझ लिया। अभी एक चीज़ और बाकी है box model में। अभी हम लोगों ने जो भी box model स्टडी किया है वो केवल डिव के ऊपर किया है, डिव यानी कि ब्लॉक एलिमेंट्स के ऊपर। अभी ये हम लोगों ने ये इनलाइन एलिमेंट्स को रखा था यहाँ पर, इधर अगर आके देखोगे, ये देखो मैंने यहाँ पे स्पैन रखा था तीन ठो, H T M L, C S S, JavaScript ये लिखा था। इसके बारे में तो अभी डिस्कस ही नहीं किया हमने।
ठीक, इस पर अगर box model को अप्लाई करेंगे तो कैसे काम करता है, कैसे इस पर padding काम करती है, कैसे margin काम करती है, कैसे हाइट विड्थ इस पर काम करेगी। इस पर नॉर्मली सुन के तो लग रहा होगा कि वैसे ही काम करेगी, लेकिन इसमें बहुत अजीब सा बिहेव करता है। तुम दे दोगे हाइट विड्थ अप्लाई ही नहीं होगा। ठीक, तो इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं अच्छे से और समझेंगे कि CSS का जो box model है वो इनलाइन एलिमेंट्स के साथ कैसा होता है, कैसा बिहेव करता है। एक्चुअल में बहुत अजीब सा होता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग यही डिस्कस करेंगे कि इनलाइन एलिमेंट्स के साथ box model कैसा होता है, कैसा बिहेव करता है, कैसे हम लोग इनलाइन एलिमेंट्स के साथ box model को यूज़ करते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।